हाई गाइज विल्कम बेक तो मैं यूट्यूब चैनल और मैं अब रेश्मी और आज की वीडियो में आप से शेयर करने वागी हाव तो चली चली से मैं फी वीडियो स्टाट करते हुआ स्टेप है लेमन शुगर स्क्रब इसके लिए हमें चाहिए वन टबल स्पून अफ शुगर और टू तबल स्पून अफ लमन जूस इन दोनों इंग्रीडियन्स को हम अच्छे से कटोड़े में मिक्स कर लेंगे शुगर हमारे स्कीन को एक्सपोलियेट करने में बहुत काम करत करता है तो इस पैक को हमारे स्कीन पे लगा कि मतलब आपके फेस में और जहां-जहां टैन है वहां पे लगा कि टैन मेंस तक छोड़ दीजिए उसके बाद 10 मिन हो जाने के बाद इसको हलके हाथों से रब करके मसाच करके आप इसको धो लीजिए आप शावर भी ले सकते हो यहां पे भीगा हूँ तावल से अपनि मतलब के हातों से इसको साफ भी कर सकते हो मैं यहां पे भीगा हुआ टावल से इसको साफ कर देंगी हूं एक दम अच्छे से साफ कर देंगी स्टेप स्टेंफ एकश्का और योगर्ट इसके लिए हमें टू तो टेबल स्पन और भी नहीं कि आया हैं अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद इसको अबने प्लात है मैं यहाँ आप मिलक कर लबा लगा कि आपको दिखाए हो मिध्व घ्राम फ्लो यानि की बेसन है जो हमारी स्केन के लिए बहुत अच्छे से काम करता है मतब आप बेसन और मिल्क को मिला कि फेश्वस की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और इस मास्क में दही भी है दही में लैक्टिक एसिट और अलफा हाइड्रोक्टाइट होने के वज़े से ये डेट स्किन सेल को रिमूफ करने में बहुत हेल्प करता है इस फेस मास्क को हम अपने फेस और नेक पे 15 मिनेंच रखेंगे उसके बाद हलके हाथों से इसको मसाज करके इसे ठंडे पानी से धोलेंगे थर्ड है टमेटो और योगर्ट फेस बैक इसके लिए यहां पे मैंने वन टमेटो को मैश करके एक कटोड़ी में ले लिया है और वन टेबिल स्पून अफ योगर्ट इन डोनों इंग्डियन्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक साथ योगर्ट के बेनिफिट्स तो मैंने पहले ही बता दिये तो टमेटो में नैचरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टिस होते हैं जो हमारे स्किन को लाइपिंग और ब्राइटिंग बनाने में हमारी हल्प करते हैं तो इस पैक को हम अपने स्किन मजफ़े इस पे नेक पे और स्किन मे कर सकते हों कि अच्छी लगी तो प्लीज में को लाइक कीजिए में वीडियो अपनी प्रेंज को शेयर कीजिए और मेरे चैनल के सबस्क्राइब कीजिए यह बिल्कुल फ्री है और उसके बगल में बेल बटन है उसको क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए उससे आपको मेरी ल